Hello everyone, welcome back to my channel once again. तो यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं leetcode का एक मीडियम लेवल प्रॉब्लम जिसका नाम है Valid Square. एंड ये Question मैंने ऐसे ही रैंडम चूज किया, मैं एक ज्योमेट्री प्रॉब्लम को सर्च कर रहा था एंड यहाँ पे मुझे एक Valid Square एक ऐसा प्रॉब्लम मिला जो मुझे लगा आसान भी है और मैंने इसको सॉल्व नहीं किया, तो मैंने कहा चलो ट्राई करते हैं। ठीक है, Question आसान है, मैं पहले बता दूं आपको एक थोड़ा सा मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट की ज़रूरत है। अगर आपको बेसिक कुछ डेफिनेशन रेक्टेंगल स्क्वायर के बारे में नॉलेज थोड़ा सा भी है तो आप आराम से इस Question को कर सकते हो, बाकी ज़्यादा कुछ नहीं है। ठीक है, Question पढ़ते हैं क्या बोल रहा है। आपके पास two D space means two D space के चार पॉइंट दे रखे हैं। तो टू डी स्पेस कहने का मतलब हमारे पास दो डायमेंशन है, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस होते हैं जैसे, तो उसी तरीके से आपके पास यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट वाई कोऑर्डिनेट होंगे रिस्पेक्टिव एक्सिस के पॉइंट। ठीक है, तो आपके पास चार पॉइंट है, P one, P two, P three, P four. Check करना है कि इन चारों पॉइंट को मिलाने पे, चारों पॉइंट को जब हम पी वन से पी टू को ज्वाइन करें, पी टू से पी थ्री को ज्वाइन करेंगे, ठीक है, ये ये आपका मैं बता रहा हूँ, P one, P two, P three, P four. इसने ये नहीं बोला कि कौन से ऑर्डर में है, लाइक इसने ऑर्डर डिफाइन नहीं किया है। P one, P two, P three यहाँ होगा या पी थ्री यहाँ होगा, इसने ये नहीं बताया, समझ रहे हो। जब आप पी थ्री को यहाँ कर दोगे तो ये पी वन से पी थ्री का डिस्टेंस देखना पड़ेगा और पी टू से फिर पी फोर का बनेगा। एक्चुअली ये चीज़ ऐसे भी हो सकती है, राइट। इसने ये चीज़ों को नहीं बताया है। इसको हम पी वन यहाँ पे पी टू कर दें, ये भी चल सकता है। ये पी वन है, यहाँ पे पी थ्री कर दें और ये हम पी टू करें और हमारा यहाँ पे पी फोर होगा। अब हम अलग अलग फिगर को ड्रॉ करते हैं। एक क्वाड्रिलेटरल, मैं पहले बता दूं, क्वाड्रिलेटरल एक फोर साइड से बना हुआ एक क्लोज फिगर जो है उसको हम लोग क्वाड्रिलेटरल बोल रहे हैं। ठीक है, तो कुछ मैथमेटिकल टर्म अगर ऐसे हैं आपको जो नहीं पता है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप ऐसा एक क्लोज फिगर बस समझ लो। तो अब देखो ये तीनों के तीनों आपको क्वाड्रिलेटरल बन रहा है। आपको चेक करना है कि क्या इनमें से कोई भी एक जो होगा वो स्क्वायर फॉर्म कर रहा है क्या। तो स्क्वायर का बेसिक डेफिनेशन क्या होता है कि एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल जिसके चारों साइड इक्वल हो, four side equal and four angle जो इसके होते हैं ना, ये ये एंगल दो साइड के बीच के जो एंगल होते हैं, ये ये एंगल बेसिकली इस तरीके से डिनोट किया जाता है। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे फोर एंगल, ये सब चारों जो होते हैं वो 90 डिग्री होते हैं, चारों एंगल 90 90 डिग्री परपेंडिकुलर। ये आपको चेक करना है कि क्या इनमें से कोई एक फिगर जो है वो इस तरीके से बन रहा है, अगर नहीं तो आपको फॉल्स रिटर्न करना, अदरवाइज आपको ट्रू रिटर्न करना। ठीक है, सबसे पहले मैं एक और चीज़ बता दूं, एक एक और फिगर होता है स्क्वायर के साथ साथ एक और फिगर होता है रोम्बस का बोलते हैं उसको। उसमें क्या होता है, उसमें भी चारों साइड आपके इक्वल होते हैं, बट उसके एंगल जो है वो 90 डिग्री जो है आपका फिक्स है स्क्वायर में, वो उसमें फिक्स नहीं होता। तो अब ये मैं क्यों बता रहा हूँ, सबसे पहले ये समझ लो, आप बोलोगे इसका क्या बात है यहाँ पे, यहाँ पे रोम्बस का क्या मतलब है? तो इसका इसलिए मैं यहाँ पे बात किया हूँ, इसलिए जिक्र किया हूँ ताकि आप अगर सिर्फ फोर साइड इक्वल को चेक कर कर येस और नो को डिसाइड कर रहे हो, रिटर्न कर रहे हो ट्रू और फॉल्स, तो वो आपका गलत होगा, क्योंकि वो रोम्बस भी तो हो सकता है ना। ऐसे रोम्बस इस तरीके से आपको दिख-, दिखता है। आप स्क्वायर को लो, इसको ऐसे ऐसे करके थोड़ा सा टिल्ट कर दो, तो उस केस में क्या होगा, एंगल आपका बिगड़ जाएगा, साइड उसी तरीके से रहेगा, ठीक है। तो ये रोम्बस भी हो सकता है। तो एक कंडीशन जो फोर साइड इक्वल है वो सिर्फ वही चेक करना इनफ नहीं होगा। तो आप अब 90 डिग्री वाला चेक कर सकते हो, बट यहाँ पे मेरे पास एक दूसरा ऑप्शन भी है। एक प्रॉपर्टी और होता है स्क्वायर के बारे में कि इसके दोनों डायगोनल इक्वल होते हैं। ये D1 अगर मैं बोल रहा हूँ और इसको मैं D2 बोल दूँ, इसके ऐसे बहुत सारे प्रॉपर्टीज हैं, ठीक है। तो सिर्फ हम लोग यही, यही बात करते हैं जो हमारी रिक्वायरमेंट है इस क्वेश्चन के हिसाब से। तो D1 और D2 जो है यहाँ पे वो इक्वल होता है इन स्क्वायर, ठीक है। अब चूंकि ये चीज जो है ये भी डिस्टेंस से रिलेटेड है, साइड का जो है वो भी डिस्टेंस से रिलेटेड है, और आसानी से हम डिस्टेंस को कैलकुलेट कर सकते हैं x two minus x one का square plus D y two minus y one का स्क्वायर से। ये, ये इन दोनों पॉइंट के बीच का डिस्टेंस हो जाएगा। अब मैं एंगल को क्यों अवॉइड कर रहा हूँ, क्योंकि इसमें थोड़ा सा आपको चेक करना जो है वो थोड़ा सा डिफिकल्ट मुझे लगता है क्या हो जाएगा। इस केस में हम इसको आराम से कर सकते हैं, इस स्क्वायर रूट को हटा देंगे तो यहाँ पे d square equal to basically ये वाला पार्ट हो जाएगा, तो हम लोग उस चीज़ को आसानी से डील कर सकते हैं, राइट। तो मैंने क्या किया है, मेरा जो अप्रोच है वो क्या करना है कि चार साइड जो आपके हैं वो इक्वल होने चाहिए और दोनों जो डायगोनल होगा वो इक्वल होना चाहिए आपस में। अब मैं एक चीज़ और इसी के साथ साथ, क्योंकि रोम्बस का मैंने जिक्र किया और कंपेयर भी किया है, तो मैं आपको बता दूं कि रोम्बस में दोनों डायगोनल इक्वल नहीं होते। आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि रफ डमी सा जो फिगर है उसमें आपको दिख रहा होगा ये डायगोनल काफ़ी लंबा है, जिस साइड का टिल्ट होगा उधर का डायगोनल खींच जाता है बेसिकली, और दूसरे का, दूसरे साइड का डायगोनल थोड़ा सा दब जाता है, कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। ये आप ऐसे ही समझो, ये आप ऐसे चार पॉइंट को आप माचिस की तिली लो, ऐसे ज्वाइंट कर लो, ठीक है, और इसको आप पेपर पे ऐसे रख के ज्वाइंट कर लो, ठीक है, उसको थोड़ा सा आप टिल्ट कर दो, वो जो बनेगा पूरे साइड बाय साइड हटा कर रखना उसको, तो जो बनेगा वो रोम्बस है, और जो परपेंडिकुलर होके बना वो आपका स्क्वायर है, ठीक है। तो अब हमें क्या चेक करना है, फोर साइड इक्वल है कि नहीं और दो डायगोनल है वो भी इक्वल है कि नहीं, राइट। अब मैं आपको Code पे ले चलता हूँ, वहाँ पे हम लोगों ने कुछ किया है इस तरीके से। तो मैंने क्या किया, एक डिस्टेंस नाम का एक अनऑर्डर्ड सेट रखा है, ठीक है, अनऑर्डर्ड सेट रखा, तो वहाँ पे क्या होगा, डुप्लीकेट बेसिकली हट जाएगा। आप सेट रखो, अनऑर्डर्ड सेट रखो, दोनों एक ही काम कर रहा है यहाँ पे।
तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैंने डिस्टेंस निकाला। अब चूंकि हमारा ये फोर पॉइंट जो है बेसिकली फिक्स नहीं है, तो मैं हर एक केस को देख रहा हूँ। अगर मैं P1 की बात करूँ तो यहाँ पे P1, P2, P1 के साथ P4, यहाँ पे P3 भी आ रहा है। तो हमें क्या करना है, P1 के साथ तीनों पॉइंट का डिस्टेंस लेना। तो मैंने लिया P1, P2, P1, P3, P1, P4, तीनों पॉइंट। मैं बस चेक कर रहा हूँ, किसी भी कंडीशन में अगर बनना होगा स्क्वायर तो ये यही कंडीशन मेट करेगा, राइट। जब हम P2 के साथ आते हैं तो वही सेम चीज़ करना है। अब P1 के साथ P2 हो रखा है तो P2 के साथ P3 और P2 के साथ P4, similarly for P3, right. अब ये चेक करने के लिए कैलकुलेट डिस्टेंस मैंने रखा और सिंपल ये आपका जो लाइक है डिस्टेंस फार्मूला का स्क्वायर मैंने रखा। अगर डिस्टेंस इक्वल है तो स्क्वायर भी इक्वल है, चार चार है तो सोलह सोलह ही होगा, ठीक है। अब डिस्टेंस में हम जाते हैं, ये डिस्टेंस अगर इक्वल होगा तो चारों साइड का डिस्टेंस कुछ होगा चार पाँच, और उसका जो आपका डायगोनल होता है वो basically root two into side होता है, तो वो कुछ अलग होगा। तो ये distance dot size equal to two रखा, मतलब दो तरह के आपके पास डिस्टेंस होगा, एक तो आपका साइड का डिस्टेंस और एक आपका डायगोनल वाला, ठीक है। और जीरो कोई नहीं होगा, नन जीरो होने चाहिए, राइट। तो अगर ये कंडीशन मेट करता है तो ट्रू, अदरवाइज आपका स्क्वायर बन ही नहीं रहा होगा यहाँ पर, ठीक है। ये चीज़ हमें बस चेक करना था, तो ये बस आपका यहाँ पे रिटर्न हो जाएगा, राइट, ठीक है। I hope कि ये ये चीज़ समझ रहे हो आप। यहाँ पे हमने कुछ भयंकर सा नहीं किया है, हमने बहुत सिंपल आसान तरीके से चेक किया है। ये हमें पूरा का पूरा हर किसी को चेक करना इसलिए ज़रूरी था क्योंकि यहाँ पे इसने ऑर्डर नहीं बोला कि P1 के साथ में बगल में P2 होगा, फिर P3 होगा, फिर P4 होगा या कुछ और होगा, ठीक है। तो इस वीडियो को इतना ही पर रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till now, bye bye.